कल क्या होगा? शायद यह हर कोई जाना चाता होगा. क्या कल उसे इंसान के लोटरी लगेगी? क्या उसे अपना प्यार मिलेगा? क्या उसे धेर सारा पैसा मिलेगा या फिर उसके मृत्ति होगी? या कोई नहीं चाता कि कल उसके साथ क्या होने वाला है? हर कोई चाता कि वो अपना भविश्च देख सके पर कैसा हूँ अगर हम अपने एक दो वर्ष के भविश्च देखने के बजाए भविश्च में वन गोगुल येर्ट, यानों कि एक के बाद सो जीरोज वर्ष के बाद के भविश्च को देखे तूं तो चली जाने कि वन गोगल यर्स बाद हमारा प्रम्हान का नजारा कैसा होने वाला है वेल गाइस मैं हूं सतीश और आप देख रहे हैं Run With Science तो चली शुरू करते हैं एक अरब वर्ष बाद अब सूरिय 2020 के सूरिय से 10% जादा चमकदार बन चुका है जहाँ पर 2020 में धर्ती का एवरेज तापमान 14.6 डिग्री सेल्सियस था अब वो 47 डिग्री सेल्सियस हो चुका है समुद्र और महसागर अब काफी तेजी से भाब बनकर प्रित्वी के एटमोस्पेर में जा रहे हैं इसके कारण अब प्रित्वी में ग्रीन हाउस इफेक्ट बहुत ही जादा हो चुका है और प्रित्वी पर जीवन की उम्मीर बिलकुल खत्म हो चुकी है पर तीन अरब 80 करोड वर्ष बाद एंडुमेडा गैलेक्सी हमारी मिलकीवे गैलेक्सी की तरफ चार लाग किलोमेटर पर आवर की गति से आ रहा है 2020 में एंडुमेडा गैलेक्सी प्रित्वी से 2.5 मिलियल लाइट यर्स दूर है पर अब यानि तीन अरब 80 करोड वर्ष बाद अब यह मिलकीवे से टकरा चुका है अब दोनों गैलेक्सी की मर्ज होनी की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और अब कुछ करोड वर्ष में यह दोनों 100% मर्ज होकर एक नए गैलेक्सी का निर्मान करेंगे जिसका नाम मिलक्रोमेडा होगा तो अब चलते हैं कि 500 करोड वर्ष यानि की 5 अरब वर्ष बाद हमारा सौर मंडल कैसा होगा हमारा सौर मंडल जो अब मिलक्रोमेडा गैलेक्सी का हिस्सा है अब वो अपने अंतिम समय को खिन रहा होगा सौर्य एक्सपांड करते करते एक रेट जायंट बन चुका होगा और यह अपने 2020 के साइज से 200 गुना बड़ा हो चुका होगा सारे रॉकी प्लैनेट्स को सौर्य अब निगल चुका होगा और सूरी का साइस जुपिटर की और्बिट से भी बड़ा हो चुका होगा वैल अब जाने की 12 अरब वर्ष बाद क्या होने वाला है जैस सोलर सिस्टम में आप यह वीडियो को देख रहे हैं वो 12 अरब वर्ष बाद ऐसा हो चुका होगा सूरी अब कोलाप्स करकर एक वाइट बवर्फ बन चुका होगा वाइट बवर्फ स्टार काफी छोटे होते हैं और काफी डेंस स्टार होते हैं और हमारा सूरी वाइट बवर्फ बन कर अब ठंडा हो रहा है और धीरे धीरे वो ब्लैक वार्फ स्टार बनने की प्रक्रिया में चला गया है पर सौ अरब वर्ष बाद गैलेक्सी के regular collection जिसे सूपर क्लस्टर भी कहा जाता है और हमारे Milky Way गैलेक्सी वर्गो सूपर क्लस्टर का हिस्सा है सौ अरब वर्ष बाद वर्गो सूपर क्लस्टर इतना पुराना हो जाएगा कि अब सूपर क्लस्टर अपने अंदर की सारी गैलेक्सी को मिला कर एक नए और विशाल गैलेक्सी का निर्मान करने वाला है जो कि बहुत ही बड़ी होगी और करोडो लाइट एर्स तक फैली होगी यह प्रोसेस युनिवर्स में सदियों से चला आ रहा है और आज के समय जो पिशाल गैलेक्सी हैं वो अभी एक टाइम पे सूपर क्लस्टर थे तो चलिए अब जाने कि एक खरब वर्ष बाद क्या होने वाला है वाल एक खरब वर्ष बाद अब ब्रह्मान में कोई गैस क्लाउड नहीं बचा है जिसे कि नई तारे का निर्मान हो सके और नई तारे का जन्म रुक चुका है दो खरब वर्ष बाद अब पूरे प्रम्हान में डार्क एनर्जी का प्रकोप पड़ चुका है डार्क एनर्जी के कारण प्रम्हान इतनी तेजी गती से एक्सपैंड कर रहा है कि अब प्रम्हान का साइज बहुत ही विशाल हो चुका है हर चीज, हर दूसरी चीज से करोडो लाइट यर से भी ज़्यादा दूर चले गई है जिसे अब किसी भी चीज को नहीं देखा जा सकता Well, 20 trillion years बाद, यानि कि 20 खरब years के बाद अब प्रम्हान के सबसे उम्रदाज तारे, red dwarf भी अब एक तारे के जीवन का आखरी रूप यानि कि black dwarf star का रूप ले चुके है Well, 100 खरब वर्ष के बाद, अब प्रम्हान में light कम हो चुकी है अब प्रम्हान में सिर्फ neutron star और black dwarf star बचे है और black holes अब इधर से उधर भटक रहे और बची कुझी चीजों को भी निगलते जा रहे है Well, अब वर्ष चल रहा है 10 to the power of 37 यानि कि एक के बाद 70 zeros यह ब्रम्हान के अस्तित्व का second last stage है सारे planets, star, gases का एक एक atom अलग हो चुका है अब युनिवर्स में energy का कारण सिर्फ proton का decay होना है और सारे matter को black hole निगल चुका है 10 to the power of 100 यानि की one gogol years के बाद अब ब्रम्हान का आखरी black hole भी hawkins radiation के कारण evaporate हो चुका है और अब ब्रम्हान में कुछ नहीं बचा लेकिन सिर्फ दो चीज़े बची है एक to run with science का subscribe बटन और एक like बटन तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे like करें चैनल को subscribe करें इस वीडियो को share जरूर करें धन्यवान मिलते हैं अगले वीडियो में